Brought to you by American Pistachios.
Hello and welcome, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स तक और मैं हूं धीरज। मेरे पीछे जो तस्वीर आप देख रहे हैं उसमें आपको gautam gambhir नजर आ रहे हैं, वीरेंद्र सहवाग नजर आ रहे हैं, कपिल देव, सुनील गावस्कर और क्रिस गेल। इस फोटो में या इस कहानी में जाने से पहले मैं आपको लेके जाता हूं 2001 में। 2001 ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप, आप कह सकते हैं उसको जीतता कौन है? पुलेला गोपीचंद। पुलेला गोपीचंद जैसे ही ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप को जीतते हैं, उनके पास कोला का एक ऑफर आता है। ऑफर होता है, ऑब्वियस सी बात है, महंगा ऑफर होता है, लेकिन उस ऑफर को पुलेला गोपीचंद ठुकरा देते हैं। वो क्यों ठुकरा देते हैं? क्योंकि उनका मानना है कि जो चीज़ को मेरा दिल गवारा नहीं करती है, जो चीज़ मुझे लगता है सही नहीं है, मैं उसका एंडोर्समेंट या कह सकते हैं मैं उसका एडवर्टीजमेंट नहीं करता। और ये बात उस वक्त चंद लोगों को ही पता थी, उनके परिवार को ये बात का जो खुलासा है वो सालों बाद हुआ था। अगर आज की डेट में आप बैडमिंटन की दुनिया में देखें, बहुत बड़े-बड़े नाम है, साइना नेहवाल है, पीवी सिंधु है, किदाम्बी श्रीकांत है, लक्ष्य सेन है। ये खिलाड़ी भी आज तक ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप नहीं जीत सके। 2001 में उन्होंने जीती थी। पर ये कहानी मैं आपको बता क्यों रहा हूं, उसका सबसे बड़ा रीजन है gautam gambhir ने नेटवर्क 18 को एक इंटरव्यू दिया है। उसमें वहां उन्होंने विराट को लेके, धोनी को लेके, इंडियन क्रिकेट को लेके बहुत सारी बातें की है। पर साथ-साथ एक और बात कही है जो कहने को कहे तो बड़ी ही बात है, जिस पे आमतौर पे लोगों की नज़र नहीं जाती है। हमने आमतौर पे जब पान मसाला के जो ऐड होते हैं, जो सरोगेट ऐड होते हैं, उसको करते देखा है फिल्म स्टार्स को। जब फिल्म स्टार्स ऐड करते हैं, सोशल मीडिया पर उनकी काफ़ी आलोचना भी होती है, जिसका उनको शिकार होना पड़ता है और कई बार उनको माफ़ी भी मांगनी पड़ती है। आपने देखा होगा हाल के दिनों में कुछ क्रिकेटर्स ने भी इस चीज़ को किया है। इसी को लेके gautam gambhir ने सीधा निशाना साधा है। gautam gambhir से जब ये सवाल पूछा गया तो उन्होंने स्टार्ट में तो कहा डिस्गस्टिंग एंड डिसअपॉइंटमेंट, या कह सकते हैं डिसअपॉइंटिंग। वो कह रहे थे कि मैं काफ़ी डिसअपॉइंटिंग था, क्योंकि उनका ये मानना है कि खिलाड़ियों को, क्योंकि खिलाड़ी एक अलग होते हैं, फिल्म स्टार्स चूंकि एक अलग होते हैं, रोल मॉडल के तौर पे देखें, पर खिलाड़ी देश के लिए खेलते हैं, वो फिटनेस पे ध्यान देते हैं, वो सारी चीज़ें, पर उनको इन सब चीज़ों से दूर रहना चाहिए। उनका ये मानना है क्योंकि आपको लाखों करोड़ों लोग क्रिकेट के दौरान, खेल के दौरान सुनते भी हैं, आपकी बातों को भी सुनते हैं, आपको फॉलो भी करते हैं, तो आपको कहीं ना कहीं इन चीज़ों से दूर रहना चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने सचिन तेंदुलकर का एग्जाम्पल दिया रोल मॉडल को लेकर, और क्या दिया आप सभी को पता है कि सचिन तेंदुलकर ने कुछ दिन पहले बयान दिया था कि मेरे पास भी टोबैको कंपनीज का ऑफर था और वो ऑफर ऐसा था कि ब्लैंक चेक, आपके सामने ब्लैंक चेक रखा था और मुझे उसको केवल साइन करना था, लेकिन मैंने उसको नहीं किया क्योंकि कहीं ना कहीं उनको ये याद था या उनके आदर्शों में था, जो उन्होंने अपने पिता से बात कही थी। उनका ये मानना था कि मैंने अपने पिता से कहा था कि कभी भी मैं जो देश के युवा हैं जो मुझे फॉलो करते हैं, मैं उनके ऐस, उनके लिए ऐसी कोई चीज़ का ब्रांड एंडोर्समेंट नहीं करूंगा जो उनको भटका भटकाए या जो उनको गलत जगह पे ले जाए। तो उन्होंने उसको सीधा सीधा मना कर दिया था। और gautam gambhir ने भी इसी एग्जाम्पल का हवाला देते हुए कहा कि भाई अगर रोल मॉडल हो तो ऐसे हो। और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि कई बार पैसे कमाने के अलग तरीके भी होते हैं, आपके पास और भी बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट के तरीके होते हैं, कई बार आपको ऐसे जो ऑफर्स होते हैं उसको ठुकराना भी चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने ये भी एग्जाम्पल दिया था कि जब मैं दिल्ली कैपिटल्स का कप्तान बना था, मुझे 3 करोड़ रुपए का अमाउंट मिला था और मेरा वो सीज़न आप सभी को पता है बहुत ख़राब गया था। तो उन्होंने माना था कि मैंने वो 3 करोड़ लौटाए भी थे। और ये हो सकता है उन्होंने कहा कि मेरी नीड हो सकती है 3 करोड़, बट क्या मैं डिजर्व करता हूँ? नहीं करता हूँ, तो शायद इसलिए मैंने लौटाए थे। और यही खिलाड़ियों को भी करना चाहिए कि क्या आपकी ज़रूरत है, आप ज़रूरत के हिसाब से चीज़ें करें या डिज़र्व जो करते हैं वो करें, पर ऐसी चीज़ें ना करें जिससे युवा भटके। साथ ही साथ जाते जाते उन्होंने एक बात और कही कि अगर इसी एंडोर्स, ब्रांड एंडोर्समेंट को लेके कि अगर कोई 21 साल का युवा खिलाड़ी आपका अभी का वो आए और सामने इस प्रकार के ऐड करे, तब आप उसको क्या सीख देंगे?
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए स्पोर्ट्स तक ऐप।